हो चुकी है सुबह, करते हैं नए सुबह की नई शुरुआत के साथ, आज नए ब्लॉग के साथ आज का ब्लॉग शुरू करेंगे और आपको दिखाएँगे देवभूमि की इन खूबसूरत पहाड़ों में आ, से आपको पूरा रूबरू कराएँगे और ले जाएँगे नाली हेड पे ले जाएँगे। वहाँ का सुंदर नज़ारा, वहाँ का प्राकृतिक सुंदरता और वहाँ मेरा वर्क भी चल रहा, वो भी आपको दिखाएँगे। Hey guys, good morning, welcome to my new blog. नमस्ते उत्तराखंड, पहला प्रणाम। I hope सभी स्वस्थ और मस्त होंगे, अपन लोग भी मस्त है। और आज हम जा रहे हैं अभी थाकला होते हुए हम सीधे निकलेंगे ल्योणाड़ी, तो वहाँ के बारे में जानकारी भी देंगे। प्राकृतिक सुंदरता, वहाँ का आ, सुंदर वातावरण और वहाँ के जो नदी नाले हैं, तमाम नदी नालों के बारे में आपको जानकारी दूंगा। यह है बांस का पेड़, दिखाएंगे बांस का सुंदर पेड़। और ये हेड है यहाँ का, देखिए ये नहर और नहर का वर्क चला है। ये नहर है, ये यहाँ हेड है। थाकला गांव, ये पाठक जी का मकान है, ये ऊपर टॉप में, और ये सारे लोग बैठे हैं आंगन में, दिखाते हैं। पाठक जी भी आगे, पाठक जी आइए। ये है पूरा नज़ारा इस थाकला गांव का, जो मैंने अभी आपको बोला था कि मैं कानली में हूँ। कानली थाकला गांव का एक छोटा सा विलेज कानली है। यहाँ पर जो है मच्छी पालन भी यहाँ पर पाठक जी का है, मुर्गी पालन भी है, ये पीछे कुक्कड़ भी इन्होंने रखे हैं। तमाम चीज़ें आपको इस कानली गांव में मिलेंगे। पाठक जी की दुकान, यहाँ दुकान में हम लोग हैं अभी, कुछ चाय पानी पियेंगे और फिर यहाँ से आगे निकलेंगे दुकान। और ये भी खच्चर भी आ गए हैं हमारे, खच्चरों से ये क्रेशर का रेता ढोला जा रहा है। महेंद्र ला रहा है ये, ये महेंद्र भी आ चुका है। तो मैं हूँ अभी कानली पर। ये कानली गांव है, छोटा सा गांव है, थाकला का एक छोटा सा गांव है। और देखिए पूरा चारों तरफ से कानली, मैं पूरा चारों तरफ से घिरा हुआ, जंगलों से घिरा हुआ कानली गांव है। और देखिए यहाँ पौ कहते हैं, पौ आया है। और ये जो है बांज के पेड़ हैं, कितने हरे भरे हैं, मस्त लग रहे हैं और दुरुस्त लग रहे हैं, बहुत ही सुंदर। आजकल जो प्राकृतिक सुंदरता जो आपको पहाड़ों में दिखेगी, जो पहाड़ों का सुंदर नज़ारा दिखेगा आजकल, बहुत बेहतरीन आपको लगेगा। अगल बगल जो है पेड़ हैं, जंगल हैं, बीच में रोड है और जंगल भी इस तरीके के कि पूरा हरा भरा है, पूरा हरियाली से पटा है। तो बहुत ही गजब लगता है, बहुत ही सुंदर लगता है और बिल्कुल ऐसा लगता है कि यहाँ से पहाड़ों से छोड़ने का मन नहीं करता, पहाड़ों को यहाँ से कहीं जाने का मन नहीं करता, क्योंकि पहाड़ अपने आप में बहुत सुंदर हैं, बहुत ही गजब लगता है पहाड़ों में। अगर यह पहाड़ों की हवा, आबो हवा और यहाँ का पानी, यहाँ का जल जीवन बहुत ही गजब लगता है, जो कि आपको इस ब्लॉग में आप देख सकते हैं कि कितना एकदम हरा भरा यहाँ का प्राकृतिक सुंदरता है। कानली गांव है, छोटा सा गांव है और ले चलेंगे इसी रोड से आपको कानली की तरफ ले जा रहा हूँ। और ये कानली रोड है, अभी रोड पक्की नहीं हुई है, अभी रोड कुछ टाइम बाद यहाँ पक्का हो जाएगा, अभी कच्चा ही ये खुदा है। और कानली गांव में पाठक लोग यहाँ रहते हैं और आठ दस परिवार पाठक लोग यहाँ रहते हैं। बहुत ही सुंदर गांव है और रोड से जुड़ा हुआ गांव है। पेयजल की भी यहाँ व्यवस्था है और तमाम हर घर नल हर घर जल से लेकर तमाम शौचालय से लेकर तमाम व्यवस्थाएं यहाँ पर जो हैं दुरुस्त हैं। और ले चलेंगे इसके नीचे, कानली के नीचे जस्ट पचास मीटर की दूरी पर यहाँ पर गरुड़ गंगा नदी है। गरुड़ गंगा नदी बहती है और लगातार उसमें पानी रहता है। बहुत गरुड़ गंगा नदी से जो है पाँच छः पेयजल लाइनें भी यहाँ से गांव को गई हैं, जिससे गांव वालों को पानी को पीने को मिलता है। जैसे आ, आपको बता देंगे कोलतुराली पेयजल योजना है और घिरतोली पेयजल योजना है, बड़े पेयजल योजना है, देवनाई पेयजल योजना है और भी तमाम आ, आ, पोखरी पेयजल योजना होगी और भगड़तोला पेयजल योजना होगी। अभी भी अन्य कई पेयजल योजनाएं हैं जो यहाँ से जुड़ रही हैं, जिनसे हज़ारों हज़ार गांव को पानी पीने के लिए मिलेगा। ये है कानली गांव और यहाँ से लगभग लगभग आप ये मानिए कि दो तीन किलोमीटर की जो दूरी पर तमाम जो पेयजल की लाइन है वहाँ से डिस्ट्रीब्यूशन लाइनें गई है, जिससे लोगों को पीने का पानी मिलेगा और बहुत सारी सुविधाएं पीने के पानी से लेकर और तमाम चीज़ें गांव वालों को मिलती हैं। और यहाँ पर बहुत अच्छी व्यवस्था है, नहरें हैं खेती के लिए, जो खेती की व्यवस्था है, खेती में पानी की जो व्यवस्था होती है उससे नहरें जुड़ी हैं, नहरों में भी वर्क चला है और जिससे सिंचाई की व्यवस्था होती है और खेतों में पानी डाला जाता है। ये तमाम व्यवस्थाएं ये गरुड़ गंगा नदी हमको देती है। गरुड़ गंगा नदी में बहुत सारी कालीगाड़ नदी होगी, खमकोर नदी होगी, ये तमाम नदियाँ मिलती हैं गरुड़ गंगा में, जिससे हमको तमाम सिंचाई की व्यवस्था और पीने की व्यवस्था, ये तमाम चीज़ें हमको मिलती हैं। तो आपने देखा कि आपको नहर का हेड और घास के पेड़ और ये नदी इसमें भी दिख रही है, गरुड़ गंगा आप देख रहे होंगे। ये पूरा गरुड़ गंगा का भाग है। गरुड़ गंगा बताया और वहाँ का सुंदर कानली गांव के बारे में जानकारी दी। जो भी वहाँ की जानकारी थी वो आप तक पहुँचाने का प्रयास किया और तमाम जंगल का भाग से लेकर वहाँ के नदी नाले पोखर के बारे में जानकारी भी दी। और आज का ब्लॉग यहीं समाप्त करेंगे, मिलेंगे कल नए ब्लॉग के साथ। बाय बाय दोस्तों।